कि नमस्कार दर्शुको मैं वूप्रत्निया आप मुझे देख रहे MNS News लाइप पर खबरों की ओर रुप करने से पहले मैं आपको बता दू कि हम वही खबरे आपको दिखाते जो आपको जन्नत जरूरी है क्योंकि सच जरूरी है छेड़खानी का बदला लेने पिता पुत्र से मैला से की छेड़चाड मैला ने किया विरत्त करदी पिटाई राइगार खर्शिया थाना शेत्रा अंतरगत घर की मैला से छेड़चाणी का बदला लेने पिता पुत्रा ने आरोपी की पत्नी के साथ छेड़चाड की घटना का अंजाम दिया वही पिड़ता ने विरोथ किया तो आरोपी ने उसकी पिताई भी कर दी घटना की रिपोर्ट पर पुलिस ने आरोपी के खिलब धारा 194, 323, 341 और 34 के तह अपराद दर्श कर लिया है मामले की विवेचना की जारी है पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार जिला जाजगीर चापा के थाना सकती निवासी 38 वर्शिया मैला 13 जुलाई की शाम अपने बेटी के साथ स्कुटी पे अपने रिष्टेदार की यहां ग्राम तरवानी आई थी जहां से वे अपस अपने घर जा रहे थे रास्ते में पर्शो कोली से तुर्केला मार्ग पर इनकी स्कुटी खरा हो गई वही मैला सड़क किनारे खड़ी थी उस समय इसके गाव का खिलवान सिदार यह उसका पिता समेलाल सिदार बाइक में वहां आये वही छेड़ खानी का बदला लेने की मंचा से हाथ बहां पकड़ने लगे इस दोरान महिला ने विरोध किया तो आरोपी ने उसकी पिताई भी कर दी घटना को देख पिडित की बेटी वहां आई और रास्ते से गुजर ने एक स्कार्पियों को रुकवाई इसके पास स्कार्पियों से उतर कर एक वेक्ती ने दो बाप बेटों को डाट फटकर लगाई तो वे वहां से भाग गए घटना के बाद पिडित अपने घर पहुचे और परिवारिक सलाह मश्वरा के बाद घटना की रिपोर्ट थाने में की गई जहां पूलीस ने आरोपी के खिला अपराद दर्च कर मामले को विवेचना में लिया है MLS News Live की खबरें देखने के लिए आज ही Play Store से MLS Hindi आप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद